नमस्कार, मैं हूं सोनी सिंह और आपका स्वागत करती हूं अपने चैनल Vindhya में। हिंदू धर्म में दिवाली का त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है और इस दिन देवी लक्ष्मी और कुबेर की पूजा का विधान है। लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए लोग उनकी पूजा के साथ साथ कई तरह के उपाय भी करते हैं, जिससे कि उन्हें माँ का आशीर्वाद मिले और उनके जीवन में पैसों की तंगी कभी ना आए और घर में स्थिर लक्ष्मी विराजे। इस बार दीपावली 24 अक्टूबर को मनाई जाएगी। मान्यता है कि दिवाली की रात किए गए कुछ उपायों से माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो सकती हैं और आशीर्वाद हमेशा घर के सदस्यों पर बना रहेगा। तो चलिए जानते हैं कुछ छोटे छोटे उपायों के बारे में। पहला है, दीपावली के दिन किसी युवा सुहागन स्त्री को घर पर भोजन मिठाई खिलाएं और लाल वस्त्र भेंट करें। दूसरा है, दिवाली के दिन लक्ष्मी जी को चने की कच्ची दाल चढ़ाएं और बाद में पीपल के पेड़ में चढ़ा दें। तीसरा है, आर्थिक तंगी से छुटकारा पाने के लिए दिवाली के दिन चांदी, तांबा या स्टील के बर्तन में पानी भरकर घर के ईशान कोण में रख दें। पानी का बर्तन रखते समय इस बात का ध्यान रखें कि घर की तिजोरी का मुंह उत्तर दिशा में हो और तिजोरी रखे पैसे, गहने लाल या पीले कपड़े में बांध के रखें। माना जाता है कि इस तरह के टोटके से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और जीवन में धन संबंधी सभी परेशानियां जल्द खत्म हो जाती है। चौथा है, दिवाली के दिन रोटी बनाएं और रोटी के चार बराबर टुकड़े कर लें। इनमें से पहला भाग गाय को खिलाएं, दूसरा भाग काले कुत्ते को खिलाएं, तीसरा भाग कौवे को खिलाएं और आखिरी भाग घर के पास किसी चौराहे पर रख दें। इस उपाय से आपको आर्थिक कष्टों से छुटकारा मिलेगा और बिगड़े काम बनने लगेंगे। और पांचवा है, धन आगमन के योग बनाने के लिए दिवाली की रात को lakshmipuja के साथ साथ काली हल्दी की भी पूजा करें और फिर काली हल्दी को अपने घर ऑफिस की तिजोरी में रख दें। दिवाली भारत के सभी प्रमुख त्योहारों में से एक है। इस उपाय से घर में धन लाभ की संभावनाएं बढ़ जाएगी। कार्तिक महीने की अमावस्या को दिवाली पर्व मनाया जाता है। इस दिन शुभ मुहूर्त में सही विधि विधान से lakshmipuja किया जाता है और माँ लक्ष्मी से धन संपदा का आशीर्वाद लिया जाता है और लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए किए गए उपाय बहुत ही कारगर साबित होते हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।